अश्कार, गुड मॉर्निंग सूप्रभात, मैं हूँ आपका अपना आचारे विनोध शर्मा आज है 23 मार्च दिन है शनीवार, फागुन का सुन्दर महीना चल रहा है, शुकल पक्ष की त्रियोदशी तिथी है शुरुआत करते हैं मेश राशी से, मेश राशी वालो अपने खर्चों पर नियंतरन कीजिये वरना अनियंतरित रूप से किये गए खर्चे आने वाले समय में financial दिक्कतें पैदा कर देंगे आज बहुत अच्छा होगा कि आप शनी चालीसा का पाट करें और शनी देव को प्रसंद करें आज के लिए आपका लकी रंग है हलका लाल और लकी नंबर है एक वरिश राशी वालो बड़े लंबे समय से आपके पैसे कहीं अटके हुए थे बार बार फोन करने पर भी सामने वाला कोई जवाब नहीं दे रहा था लेकिन आज शुकर देव की कृपा से जो की आपके राशी स्वामी है बहुत संभावना है कि जिसने आपका धन देना है वो स्वयम ही आपको संपर्क करें इसलिए खुश हो जाईए दिन बेहतर है बेहतरीन है आज के लिए आपका लकी कलर है गुलाबी और लकी अंक है दो मितुन राशी वालो अगर आप अपनी सेहत पर आज ध्यान नहीं देंगे तो आने वाले समय में पच्चताएंगे बहुत अच्छा होगा कि आप योगा और प्राणायाम का सहारा ले योग करता है सब को निरोग इस उक्ती को आप धारन करें आज के लिए आपका लकी रंग है हरा और लकी अंक है तीन करक राशी वालो आज सूर्योदे के बाद से ही मन चिंतित रहेगा कोई पुरानी याद आपको बेचैन करेगी मन को निराशा से भरेगी इस निराशा से बचने के लिए बहुत अच्छा होगा कि आप शिव चालीसा का पाठ करें आज के लिए आपका लकी रंग है सफेद और लकी नमबर है चार सिंग राशी वालो आज बड़े दिनों बाद एक सुख का सांस आएगा आज आपको किसी पुराने मित्र से कोई शुब समाचार मिलेगा आज नौकरी की तरफ से भी और व्यापार की तरफ से भी धन धाने की परचूरता वाला दिन है निवेश के लिए भी दिन बहुत अच्छा है आज के लिए आपका लकी रंग है मेरून और लकी नमबर है साथ कन्या राशी वालो आज रिष्टों में विवाद से बचें जीवन साथी के प्रती इतनी कटुता ठीक नहीं आपके सारे शक जो जीवन साथी की तरफ जा रहे हैं वो बे बुनियाद हैं उनको इसी वक्त त्याव दिजिए आज के लिए आपका लकी रंग है लाल और लकी नमबर है तीन तुला राशी वालो आज किसी को भी पैसा देने से बचें क्योंकि आज दिया गया पैसा फिर वापिस लौट कर नहीं आएगा आज थोड़ा खर्चों पर नियंतरन करें इससे भविश्य में आपको ही लाब होगा आज के लिए शुब रंग है ग्रे और शुब अंक है पांच अब बात करते हैं वरिश्चिक राशी की वरिश्चिक राशी वालो आज आप अपने माता पिता की सेहत का विशेश ध्यान रखिएगा माता पिता में से कोई भी एक शिकायत कर सकता है बदन दर्द की आप उनको किसी डॉक्टरी इलाज को महया करवाईएगा इस से उनकी हेल्थ जादा खराब होने से बच जाएगी इसके लावा आपको ध्यान देना है कि आज आप पीले रंग का अधिक से अधिक इस्तमाल करें और लकी जो नंबर है आपके लिए आज रहने वाला है दो आईए बात करते हैं धनू राशी की धनू राशी वालोग खुश हो जाएए आज आपको खूब धन लाब होने वाला है निवेश के लिए समय बहुत अच्छा है अगर प्रॉपर्टी के बारे में काफी समय से विचार कर रहे थे कि खरीदनी है तो आज ये निरने ले डाल ये सितारा आपके पक्ष में हैं आपका आज का शुब रंग है मेरून और शुब अंग है एक आई अब बात करते हैं मकर राशी की मकर राशी वालो आज बहन भाईयों में आपस में विवाद का दिन हैं अगर बहन से भाई के प्रती भाई से बहन के प्रती कोई मू से खरा इस बात को आपको समझना होगा आज के लिए आपका शुबरंग है काला और शुबरंग है आठ कुम्बराशी वालो आज आपको गाड़ी सावदानी से चलानी है आज आफिस में किसी विवाद से ना बचें आफिस में कोई महिला आप पर टूंट करेगी और उकसाने की कोशि कर देगा आज के लिए आपका शुबरंग है नीला और शुब अंक है तीन मीन राशी वालो आज का दिन भक्ती भाव से भरा रहेगा आज आप किसी गुरू के आश्रम में विजिट करेंगे और आश्रम में जाने से आपको एक विशेश उर्जा मिलेगी आज आपको गुर की बलेस्ग मिलने का दिन है इसलिए इस बलेस्ग को और जादा पाने के लिए ओम गुरुवे नमा का जादा से जादा जब करें इससे आपकी सभी इच्छाएं पूरी होंगी आज के लिए आपका लकी कलर है हिलका पीला और लकी नमबर है नो तो प्यारे मित्रों ये था आपका आज का राशी फल नए राशी फल के साथ मैं कल फिर खाजिर होंगा तब तक अपना और अपनों की सेहत का ध्यान रखिए नमशकार